नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में विश्व पर्यावरण दिवस पर मिशन लाइफ का आयोजन। विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर Jharkhand सरकार ने सोमवार को मिशन लाइफ कार्यक्रम का आयोजन किया है। कार्यक्रम का आयोजन प्रोजेक्ट भवन में किया गया। इसका मुख्य उद्देश्य एक बेहतर पर्यावरण की दिशा में पहल करना था। कार्यक्रम में मुख्य अतिथि के तौर पर कृषि विकास मंत्री बादल पत्रलेख मौजूद थे। कार्यक्रम के अवसर पर मिशन लाइफ के तहत एक booklet life at the rate Jharkhand का मुख्य अतिथियों ने लोकार्पण भी किया है। मौके पर पर्यावरण संरक्षण को लेकर एक पर्यावरण एंथम का भी लोकार्पण किया गया। इस अवसर पर पूरे Jharkhand में पर्यावरण संरक्षण की दिशा में बेहतर कार्य करने वाले लोगों को मंत्री बादल पत्रलेख ने सम्मानित किया। इस दौरान मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा है कि उन्नीस सौ सड़सठ में पहली बार विश्व पर्यावरण दिवस मनाने की पहल की गई थी। हमारे राज्य के कुछ हीरो हैं जो पूरे Jharkhand में पर्यावरण की दिशा में पहल कर रहे हैं। उन्होंने आज हमने सम्मानित किया। ये लोग पूरे Jharkhand में पर्यावरण की दिशा में बेहतर काम कर रहे हैं। कृषि मंत्री ने कहा है कि जिस तरह से आज हम प्लास्टिक से घिरे हुए हैं वह हमारे लिए खतरे की घंटी है। इस पर लोगों का ध्यान तक गया जब आज के पाँच साल पहले समुद्र के किनारे एक व्हेल मछली को मारा हुआ पाया गया। Jharkhand में 8 जून तक लू का अलर्ट जारी। Jharkhand में भीषण गर्मी पड़ रही है। प्रदेश में बढ़ते तापमान के बीच मुश्किलें और बढ़ने वाली है। मौसम विभाग का पूर्वानुमान है कि Jharkhand के कुछ हिस्सों में 8 जून तक लू चलेगी। फिलहाल तापमान उनचालीस से 45 डिग्री सेल्सियस के बीच बना हुआ है और राजधानी Ranchi सहित कई जिलों में लू चल रही है। गोड्डा में तो तापमान 45 डिग्री सेल्सियस को पार कर गया है। सोमवार को मौसम विभाग के अधिकारियों ने यह जानकारी दी है। बता दें, मौसम विभाग के अधिकारियों का कहना है कि सोमवार से राज्य के उत्तर पूर्व तथा दक्षिण पूर्व इलाकों में लू चलेगी। अगले चार दिनों तक राज्य का मौसम शुष्क बना रहेगा और तापमान में इजाफा होगा। पोस्ट मैट्रिक छात्रवृत्ति का भुगतान इसी माह। अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अल्पसंख्यक और पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग Jharkhand सरकार में लंबित छात्रवृत्ति के भुगतान का रास्ता साफ हो गया है। इस माह के अंत तक सत्र 2022-23 पोस्ट मैट्रिक का भुगतान कर दिया जाएगा। बता दें, Ranchi जिला कल्याण विभाग Ranchi जिले में करीब चालीस हजार बच्चों को छात्रवृत्ति की राशि देगा। इसके लिए छात्रों के खाते में कुल सत्तर करोड़ रुपए का भुगतान किया जाएगा। दूसरी ओर प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति सत्र 2022-23 की छात्रवृत्ति का भुगतान पूरे राज्य में कर दिया गया है। Jharkhand क्रिकेट एसोसिएशन के पूर्व सचिव के आवास पर ईडी का छापा। Jharkhand में सोमवार को फिर ईडी की कार्रवाई से हड़कंप मच गया है। ईडी ने Jharkhand स्टेट क्रिकेट एसोसिएशन के पूर्व सचिव संजय सिंह के आवास पर छापा मारा। बताया जाता है कि अवैध बालू कारोबार और आय से अधिक संपत्ति के मामले में यह कार्रवाई की गई। गौरतलब है कि संजय सिंह के पिता केपी सिंह भी मजदूर यूनियन के बड़े नेता हुआ करते थे।
बता दें कि बिहार में बालू कारोबार से जुड़े मामले में Jharkhand के धनबाद और हजारीबाग में ईडी की छापेमारी चल रही है। धनबाद के तीन बड़े कारोबारियों के ठिकाने पर छापेमारी जारी है। भारतीय ट्रेड यूनियन 6 जून को करेगा विशाल प्रदर्शन। भारतीय ट्रेड यूनियन 14 सूत्री मांग को लेकर केंद्र सरकार और Jharkhand सरकार के खिलाफ 6 जून को विशाल रैली निकालेगी। बता दें, भारतीय ट्रेड यूनियन के आह्वान पर केंद्र और Jharkhand सरकार के खिलाफ 14 सूत्री मांगों को लेकर 6 जून को मजदूरों की विशाल टोली के साथ प्रदर्शन रैली निकाली जाएगी। ट्रेड यूनियन के वरिष्ठ नेता भवन सिंह ने बताया है कि केंद्र सरकार की मजदूर, किसान एवं युवा विरोधी नीति के खिलाफ 6 जून को राज्य के सभी वरिष्ठ मजदूर नेता राजधानी Ranchi के श्रम कार्यालय के सामने प्रदर्शन करेंगे। भवन सिंह ने कहा है कि 6 जून को सभी मजदूर अपनी मांग को लेकर डोरंडा स्थित कृष्णा पार्क में एकजुट होंगे। सभी मजदूर एकजुट होने के बाद पद यात्रा निकालते हुए श्रम भवन तक पहुंचेंगे और वहां पर यह रैली प्रदर्शन में तब्दील हो जाएगा। Jharkhand सरकार से पीडीएस दुकानदार नाराज। Jharkhand के पीडीएस दुकानदार सरकार के विरुद्ध लामबंद होकर मोर्चा खोल दिया है। तेरह महीने से पीएमजीकेवाई के कमीशन का पैसा का भुगतान नहीं होने से नाराज पीडीएस दुकानदार ने सरकार को शीघ्र भुगतान करने का अल्टीमेटम दिया है। वहीं ऐसा न होने पर उग्र आंदोलन की धमकी भी दी है। बता दें, Jharkhand सरकार से नाराज राशन दुकानदारों ने सोमवार को अपनी दुकानें बंद रखी। राजभवन के समक्ष धरना देकर सरकार से मांग पूरी करने का अनुरोध भी किया। उनके समर्थन में बीजेपी के दो विधायक उनके साथ धरने पर बैठे। All India fair price shop dealers federation के बैनर आयोजित इस आंदोलन में हौसला अफजाई करने भाजपा विधायक सीपी सिंह और नवीन जायसवाल पहुंचे। इस दौरान भाजपा विधायकों ने Hemant सरकार पर निशाना साधते हुए राशन दुकानदारों की मांग को सही बताया। उन्होंने कहा है कि इनकी मांगों के समर्थन में वो सड़क से लेकर सदन तक आवाज़ उठाएंगे। दीपक प्रकाश ने Hemant सरकार को बताया ठग बंधन। Hemant सरकार से झामुमो और कांग्रेस के आदिवासी, दलित व पिछड़े वर्ग के नेता कार्यकर्ता का मोहभंग हो गया है, क्योंकि इस ठग बंधन सरकार ने लगातार जनता को छलने का काम किया है। यह बात प्रदेश अध्यक्ष सह सांसद दीपक प्रकाश ने कही। वह भाजपा प्रदेश कार्यालय में रविवार को आयोजित मिलन समारोह में बोल रहे थे। इस मौके पर झामुमो और कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने प्रदेश अध्यक्ष के समक्ष झामुमो दलित मोर्चा पूर्वी सिंहभूम के जिला अध्यक्ष बलदेव भूइयां के नेतृत्व में भाजपा की सदस्यता ग्रहण की। वहीं सदस्यता ग्रहण करने वाले में छतरपुर विधानसभा क्षेत्र में झामुमो के प्रत्याशी रहे रविंद्र राजू, पूर्वी सिंहभूम कांग्रेस कमेटी के पूर्व महासचिव गणेश शंकर विद्यार्थी सहित भूइयां समाज के सैकड़ों कार्यकर्ता शामिल हुए।
पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप से एक दिन पूछताछ करेगी एनआईए। पीएलएफआई सुप्रीमो दिनेश गोप को फिर एक दिन की रिमांड पर लिया गया। दरअसल दिनेश गोप को 12 दिनों की पूछताछ के बाद एनआईए कोर्ट में पेश किया गया, जहां एनआईए ने कोर्ट से दिनेश गोप से पूछताछ के लिए और एक दिन की रिमांड मांगी, जिसके बाद कोर्ट ने एनआईए को इजाज़त दे दी है कि वह दिनेश गोप से एक और दिन पूछताछ कर सकते हैं। गौरतलब है कि एनआईए ने दिनेश गोप को 21 मई को दिल्ली से गिरफ्तार किया था। गिरफ्तारी के बाद 22 मई को उसे अदालत में पेश किया गया था। उस समय एनआईए ने उसे आठ दिन की रिमांड पर लिया था। पूछताछ में उसने कई खुलासे किए। इसके आधार पर कई जगहों पर छापेमारी की गई। वहीं भारी मात्रा में हथियार व कारतूस भी बरामद हुए हैं। ईवीएम वेयर हाउस पहुंचे रांची डीसी राहुल कुमार सिन्हा। Ranchi के जिला निर्वाचन पदाधिकारी सह उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा सोमवार को मोराबादी के बिरसा मुंडा फुटबॉल स्टेडियम स्थित ईवीएम वेयर हाउस पहुंचे। निरीक्षण के दौरान उन्होंने उप निर्वाचन पदाधिकारी मेरी मड़की को आवश्यक निर्देश दिए। इस मौके पर कई कर्मचारी उपस्थित थे। आपको बता दें कि उपायुक्त द्वारा समय समय पर ईवीएम वेयर हाउस का निरीक्षण किया जाता है और इसकी रिपोर्ट राज्य निर्वाचन आयोग को भेजी जाती है। Ranchi के उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा मोराबादी के बिरसा मुंडा फुटबॉल स्टेडियम स्थित ईवीएम वेयर हाउस का मानसिक निरीक्षण करने पहुंचे। उड़ीसा ट्रेन हादसे के बाद रेलवे सुरक्षा पर उठ रहे सवाल। उड़ीसा के बालासोर या बालेश्वर में हुए ट्रेन हादसे में करीब पौने तीन सौ लोगों की मौत के बाद आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू हो गया है। विपक्षी दल यात्री और ट्रेन की सुरक्षा को लेकर केंद्र सरकार पर हमलावर हैं, तो वहीं सत्ताधारी दल की ओर से रेल हादसों का पुराना रिकॉर्ड दिखाया जा रहा है। बता दें, इस बीच कंप्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल की वर्ष 2022 की रिपोर्ट से पता चलता है कि रेल ट्रैक को बदलने के लिए जो फंड रेलवे को मिलता है उसका उचित इस्तेमाल नहीं हो रहा। यहाँ तक कि कई रेलवे डिवीजन पैसे सरेंडर कर देते हैं, रेल की पटरी नहीं बदलता है। उड़ीसा ट्रेन हादसे के मृतकों के परिजनों को 50 लाख मुआवजा की मांग। उड़ीसा के बालासोर में हुए भीषण रेल दुर्घटना में मारे गए यात्रियों को सोमवार को Ranchi के अल्बर्ट एक्का चौक पर विभिन्न संगठनों ने श्रद्धांजलि अर्पित की। एक टू माले बागाइच के कार्यकर्ताओं ने अपने हाथों में कैंडल लेकर एक मिनट की मौन श्रद्धांजलि दी। मौके पर उपस्थित वक्ताओं ने कहा है कि इतनी बड़ी संख्या में आम लोगों की असमय मौत अत्यंत दुखद है। तीन दिनों के बाद भी कई यात्रियों का पता नहीं चल पाया है। इसके दोषियों को कठोर सजा दी जाए। साथ ही साथ सभी मृतकों का पता लगाकर उनके परिजनों को 50 लाख रुपए मुआवजा दिया जाए। वक्ताओं की माने तो बालासोर रेल दुर्घटना दुनिया की बड़ी रेल दुर्घटनाओं में से एक है। दुर्घटना के बाद अब सुपर फास्ट वंदे भारत जैसी ट्रेनों को दुर्घटना मुक्त रेल बनाने की जरूरत है।
बिहार बालू घोटाले को लेकर Jharkhand में ईडी की छापेमारी। बिहार के बहुचर्चित बालू घोटाले को लेकर ईडी बिहार की टीम ने सोमवार को Jharkhand के धनबाद और हजारीबाग में भी छापेमारी की। ईडी की टीम ने धनबाद में पॉलिटेक्निक रोड स्थित बालू और शराब कारोबारी जगन्नाथ सिंह उर्फ जगन सिंह, धैया चंचनी कॉलोनी में अशोक जिंदल और सिंदरी के सुरेंद्र जिंदल के यहाँ छापेमारी की है। जगन सिंह के परिवार के ही पुंज सिंह और टीपी सिंह के यहाँ भी ईडी छापेमारी की। ईडी की टीम ने हजारीबाग में बालू कारोबारी और जिला क्रिकेट एसोसिएशन के जिला सचिव संजय सिंह के घर में भी छापेमारी की है। केंद्र से पैसा मिलने के बाद भी स्कूलों में किचन नहीं बनवा पाई Hemant सरकार। Jharkhand में पीएम पोषण योजना के तहत पैंतीस सौ स्कूलों में अभी तक किचन का निर्माण नहीं हो सका है। स्कूलों में किचन के निर्माण के लिए केंद्र सरकार कई साल से योजना चला रही है। Jharkhand सरकार को भी स्कूलों में किचन के निर्माण के लिए पैसे आवंटित किए गए थे। केंद्र पैसा आवंटित हुए सालों बीत गए, लेकिन Hemant सरकार अब तक पैंतीस सौ स्कूलों में किचन का निर्माण नहीं करा पाई। अब केंद्र सरकार ने राज्य के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग का इस ओर ध्यान दिलाते हुए किचन स्टोर का जल्द से जल्द निर्माण कराने का निर्देश दिया है। इसके साथ ही जल्द निर्माण कार्य पूरा नहीं होने पर आवंटित राशि ब्याज सहित सरेंडर करने को कहा है। बीजेपी नेताओं ने कदमा हिंसा मामले में अभय सिंह की गिरफ्तारी पर पुलिस से मांगा सबूत। प्रदेश भाजपा के वरिष्ठ नेता और धनबाद के पार्टी प्रभारी अभय सिंह की गिरफ्तारी को लेकर विरोध तेज हो रहा है। सोमवार को पूर्व विधान पार्षद और भाजपा नेता प्रवीण सिंह ने आरोप लगाया है कि जमशेदपुर एसएसपी ने बदले की भावना से अभय सिंह की गिरफ्तारी कराई है। उन्होंने कहा है कि अगर अभय सिंह शहर में दंगा कराने में संलिप्त है तो जनता के सामने पुलिस को कम से कम एक सबूत तो जरूर पेश करना चाहिए। वहीं प्रेस क्लब में मौजूद भाजपा ओबीसी मोर्चा के कोल्हान प्रभारी हलधर नारायण शाह, विश्व हिंदू परिषद के प्रांतीय मंत्री वीरेंद्र साहू और जमशेदपुर रामनवमी अखाड़ा समिति के महामंत्री नरेश अग्रवाल भी उपस्थित थे। इरफान अंसारी सीएम राहत कोष में दान करेंगे सैलरी। कांग्रेस विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी ने उड़ीसा में हुई रेल दुर्घटनाओं में घायलों और हताहतों की मदद के लिए अपनी ओर से पाँच महीने का वेतन मुख्यमंत्री राहत कोष में देने की घोषणा की है। उन्होंने साथ ही विधायकों से भी आग्रह किया है कि दुख की इस घड़ी में आगे आए और मदद करें। इसके साथ ही इरफान अंसारी ने दावा किया है कि केंद्र सरकार की ओर से मारे गए लोगों का जो आंकड़ा दिया गया है वह सरासर गलत है। प्रधानमंत्री से आग्रह करते हुए उन्होंने कहा है कि मोदी जी बड़ा दिल दिखाकर मारे गए यात्रियों के परिजन वालों को ज़्यादा से ज़्यादा मुआवजा देने का काम करना चाहिए।
बाबूलाल मरांडी ने देवघर में जमीन घोटाला की जताई आशंका। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री और भाजपा विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी ने Ranchi की तरह देवघर में भी बड़े पैमाने पर जमीन घोटाला होने की आशंका जताई है। देवघर में बड़े पैमाने पर जमीन के दस्तावेज में हेराफेरी कर बेचे जाने का आरोप लगाते हुए बाबूलाल मरांडी ने इसकी जांच सीबीआई या ईडी से कराने की मांग की। उन्होंने कहा है कि देवघर में ऐतिहासिक और धार्मिक महत्व को देखते हुए दर्जनों भूमाफियाओं द्वारा जमीन के दस्तावेज में छेड़छाड़ कर जमीन की हेराफेरी की जा रही है। अभी हाल ही में एम्स और एयरपोर्ट के बनने के बाद से सीमावर्ती राज्यों के भूमाफिया सक्रिय हो गए हैं। यहाँ के जमीन घोटाले के कुछ मामलों की जांच सीबीआई पहले से कर रही है, फिर भी जमीन घोटाले का गोरख धंधा जोरों पर है। धन्यवाद।